तो हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का हमारे यूट्यूब चैनल Samrat Academy में। तो दोस्तों मेरा नाम है आकाश और इस समय ग्यारह का हम लोग भौतिक विज्ञान पढ़ रहे हैं। उसमें पहला चैप्टर हम लोग पढ़ रहे थे भौतिक जगत, ठीक है। और भौतिक जगत का यह पार्ट तीसरा है। अगर पार्ट पहला और दूसरा नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक मिल जाएगा, वहाँ से देख सकते हैं, या तो प्लेलिस्ट पे चले जाइए, वहाँ से मिल जाएगा आपको, ठीक है। तो आज पार्ट तीसरा में हम बात करने वाले हैं प्रकृति के मूल बल, ठीक है। किसके बारे में बात करने वाले हैं? प्रकृति के मूल बल के बारे में बात करने वाले हैं कि प्रकृति के मूल बल कितने होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, उनके क्या गुण धर्म होते हैं, उनकी परिभाषाएं क्या होती हैं, उनका कार्य क्या होता है, सब कुछ डिस्कस करने वाले हैं। तो प्रकृति के मूल बल वर्तमान चरण पर हम प्रकृति के चार मूल बलों को जानते हैं। देखिए जो वर्तमान चरण इस समय चल रहा है उसमें हम प्रकृति के जो चार मूल बलों के बारे में जानते हैं और कौन से वो मूल बल हैं चारों आपको दिखा देते हैं एक बार अच्छी तरीके से। पहला होता है गुरुत्वाकर्षण बल, दूसरा होता है विद्युत चुंबकीय बल और तीसरा होता है प्रबल नाभिकीय बल एंड चौथा होता है दुर्बल नाभिकीय बल, ठीक है। यही चार बल हमको पढ़ना है वर्तमान चरण में, यही चलते आ रहे हैं, ठीक है। इसी चार जो बल हैं इसी को हमको गहन अध्ययन अच्छे तरीके से करना है, ठीक है। तो चलिए पहले सबसे पहले हम बात करेंगे कि इसका गुरुत्वाकर्षण बल के बारे में, ठीक है। चलिए बात कर लेते हैं गुरुत्वाकर्षण बल। हेडिंग डालिए गुरुत्वाकर्षण बल। अब गुरुत्वाकर्षण बल क्या होता है कि गुरुत्वाकर्षण बल किन्हीं दो पिंडों के बीच उनके द्रव्यमानों के कारण लगने वाला आकर्षण बल है। यह एक सार्वत्रिक बल है, यह एक सार्वत्रिक बल है। अब गुरुत्वाकर्षण तो आप लोग जानते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल किन्हीं दो पिंडों के बीच, कोई भी दो पिंड ले लीजिए, जैसे एक पिंड है या पिंड है, इन दोनों पिंडों के बीच अगर लगने वाले बल को क्या करते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल। लेकिन परिभाषा यहाँ पे क्या लिखे हैं कि गुरुत्वाकर्षण बल किन्हीं दो पिंडों के बीच उनके द्रव्यमानों के कारण लगने वाला आकर्षण बल है। इतना याद रखिए जो धरती पे सारी चीज़ें हम लोग टीके में गुरुत्वाकर्षण बल के ही कारण है, ठीक है। बस क्या होता है कि द्रव्यमानों के कारण सब में अलग अलग आपके क्या लगते हैं, ग्रेविटेशनल फोर्स लगते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल लगते हैं, ठीक है। तो जिसका जितना ज़्यादा द्रव्यमान ज़्यादा रहेगा उनके बीच उतना ही ज़्यादा बल, गुरुत्वाकर्षण बल ज़्यादा लगेगा। जो जितनी ही वस्तु छोटी रहेगी उसका द्रव्यमान कम रहेगा, उन दोनों के बीच उतना ही ज़्यादा मतलब उतना ही कम क्या लगेगा, गुरुत्वाकर्षण बल लगेगा, ठीक है। जैसे यहाँ पे चंद्रमा की बात करते हैं, सूर्य की बात करें, उन लोगों में ज़्यादा गुरुत्वाकर्षण बल है तो वो इसके तरफ चंद्रमा को अपने तरफ खींचता है और वो सूर्य को अपने तरफ खींचता है। तो इससे क्या होता है कि गुरुत्वाकर्षण बल ज़्यादा लगता है, जितना इतना उतना उसने, ठीक है। तो जो इतना भारी चीज़ें भी इतना भारी चीज़ें भी चीज़ है, ठीक है। तो इसमें जितना गुरुत्वाकर्षण बल है उसके ज़्यादा उतना ही है, तो वो इसको खींच रहा है उसको खींच रहा है, तो मतलब कि ना इधर ही हो रहा है ना उधर ही उधर है, मतलब एक दूसरे पर टिके हुए हैं वो चीज़ धीरे धीरे, ठीक है। तो वही चीज़ है। और छोटी छोटी चीज़ों में गुरुत्वाकर्षण बल जो है कम लगता है, ठीक है, क्योंकि द्रव्यमान उसका कम होता है, इसका कारण यही है। तो गुरुत्वाकर्षण बल आपको समझ में आ गया होगा, कोई भारी चीज़ नहीं आया, आप क्लास टेन में भी पढ़ के आए हैं। गुरुत्वाकर्षण बल के दो पिंडों के बीच उनके द्रव्यमानों के कारण लगने वाला आकर्षण बल है, यह एक सार्वत्रिक बल है, ठीक है। फिर एक पॉइंट लिखे है कि विश्व में प्रत्येक पिंड प्रति एक अन्य पिंड के कारण बल का अनुभव करता है। तो जाहिर सी बात है कि विश्व में प्रत्येक पिंड, वो जो विश्व में प्रत्येक पिंड, चाहे पिंड, यहाँ पे एक बात मान लीजिए किसी वस्तु के बारे में बात हो रही है पिंड से, कि प्रत्येक वस्तु किसी दूसरे वस्तु से क्या करती है, अटैचमेंट होती है, ठीक है, उनके बल का अनुभव करती है कि उसके पास कितना बल है, आ, आ, इसके पास कितना बल है, ठीक है। जैसे मैं यहाँ पे दो पेन रख दूँ तो दोनों पे ग्रेविटेशनल फोर्स दोनों पे काम करेगा। इसके पास देखिए इसका जितना द्रव्यमान है इस पेन का भी उतना ही द्रव्यमान है, तो यह इसके अनुभव करेगी कि इसके पास कितना बल है, इसको अपने तरफ खींचेगी, इसको अपने तरफ खींचेगी, ठीक है। फॉर एग्जाम्पल तो देखिए बल इसके पास भी सेम है, बल इसके पास भी सेम है, इसलिए गुरुत्वाकर्षण बल सेम है क्योंकि द्रव्यमान उतना दोनों लोगों का सेम है। तो इसको खींचेगी तो एक दो एक जगह पर इसी तरह स्थिर रहेगी, ठीक है ना, आगे जाएगी नहीं पीछे। हम लोग भी खड़े हैं तो गुरुत्वाकर्षण बल के ही कारण खड़े हैं, ठीक है। ग्रेविटेशनल फोर्स धरती पे काम कर रहा है और उसके साथ हम क्या है चिपके हुए हैं ना, तो हम लोग गुरुत्वाकर्षण बल नहीं रहता हम उड़ने लगते ना, समझ रहे हैं, गुरुत्वाकर्षण बल नहीं रखता तो उड़ने लगते हैं, उसी के कारण हम लोग को पैर जमीन पर टिका हुआ है, ठीक है। तो कहीं ना कहीं गुरुत्वाकर्षण बल वो अपनी तरफ हमको क्या कर रहा है, खींच रहा है, तो इसलिए हम उस पर स्थिर हैं, ठीक है। चलिए उदाहरण के तौर पे इस पृथ्वी पर रखी प्रत्येक वस्तु पृथ्वी के कारण गुरुत्व बल का अनुभव करती है। इस पृथ्वी पर रखी प्रत्येक वस्तु, इस पृथ्वी पर जितनी भी वस्तुएं हैं, ठीक है, वह गुरुत्व बल का अनुभव करती हैं। जैसे सभी बात है जो भी, जैसे ये आपका मान लीजिए टेबल है, टेबल आपकी पृथ्वी पर स्थिरांक है कि नहीं, स्थिर है, वो तो इधर चल फिर रहा नहीं है टेबल, तो टेबल भी जो है वह गुरुत्वाकर्षण बल का अनुभव कर रहा है। पृथ्वी पर जो गुरुत्वाकर्षण बल है वो उस पर बना हुआ है, टिका हुआ है, ठीक है। तो प्रत्येक वस्तु धरती पर जितनी भी वस्तुएं हैं वो प्रत्येक वस्तु गुरुत्वाकर्षण बल का क्या करती है, अनुभव करती हैं, ठीक है। इतना क्लियर हो गया, कोई दिक्कत है? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, नॉर्मल चीज़ें समझ जाएंगे। तो इसके बाद हेडिंग आपको डाल लेना है गुरुत्वाकर्षण बल, तो जानेंगे आप लोग गुरुत्वाकर्षण बल के प्रमुख गुण, ठीक है। आइए गुरुत्वाकर्षण बल के कुछ प्रमुख गुण जान लेते हैं, कौन कौन से इनके गुण हैं। तो पहला गुण में लिखिए कि दो पिंडों के मध्य गुरुत्वाकर्षण बल क्रिया और प्रतिक्रिया नियम का पालन करता है। तो जाहिर सी बात है दो पिंडों के मध्य जो गुरुत्वाकर्षण बल होता है वो क्रिया एवं प्रतिक्रिया, क्रिया एवं प्रतिक्रिया मतलब समझ रहे हैं, क्रिया मतलब कि क्रिया प्रतिक्रिया मतलब कि जैसे चुंबक ही देख लीजिए, अगर एक चुंबक मैं यहाँ रखा हूँ, एक चुंबक यहाँ रखा हूँ, ठीक है, अगर इसका पोर्शन इधर रखा हूँ, इसका पोर्शन इधर रखा हूँ, तो ये क्या करेगा, आपस में जुड़ जाएगा, ठीक है, आपस में क्या करेगा, ये जुड़ जाएगा। लेकिन जैसे इस चुंबक को मैं उल्टा कर दूंगा तो वो प्रतिक्रिया बल करता है, आप, आप मतलब कि उससे क्या करता है, दूर हटाता है, ठीक है। तो यही चीज़ होता है। अगर इधर भी प्लस है, इधर भी प्लस है, तो प्लस प्लस करूँगा स्टूडेंट, ठीक है, तो ये क्या करेगा, प्रतिक्रिया करेगा, मतलब इसको आकर्षित नहीं करेगा, इसको दूर भेजाएगा, ठीक है। अगर माइनस माइनस करूँगा तो ये भी आ, इसको क्या करेगा, दूर हटाएगा। अगर वहीं प्लस माइनस कर देंगे तो बात बन जाएगी तुरंत, ये इसको आकर्षण कर देगा, ठीक है। तो यही चीज़ करा कि दो पिंडों के मध्य गुरुत्वाकर्षण बल क्रिया और प्रतिक्रिया नियम का पालन करता है, मतलब उसको अपने आप आकर्षित भी कर लेगा, ठीक है। अगर उसका जोन मिलता है तो जोन जैसे ही इसका विपरीत होगा, मतलब जैसे ही इसको उल्टा कर देंगे तो इसको प्रतिक्रिया भी कर देगा, इसको दूर भी हटा देगा। तो इसका पहला गुण यह है। दूसरा है गुरुत्वाकर्षण बल संरक्षित बल होता है, ठीक है। गुरुत्वाकर्षण क्या होता, बल होता है, संरक्षित बल होता है स्टूडेंट, ठीक है। और तीसरा गुण इसका है कि गुरुत्वाकर्षण बल केंद्रीय बल होता है। तो उसे सब जानते हैं गुरुत्वाकर्षण बल केंद्र पर बल लगता है, जैसे पिंड है तो यह जो केंद्र के बीच भी इनका क्या होता है, सबसे ज़्यादा केंद्र पे इनके क्या होते हैं, गुरुत्वाकर्षण बल लगते हैं, तो इसलिए उनको बोला है केंद्रीय बल होते हैं, ठीक है, केंद्र पे इनके बल लगते हैं। और चौथा है गुरुत्वाकर्षण बल हल्के पिंडों के लिए नगण्य होते हैं। गुरुत्वाकर्षण जो बल होता है वो हल्के पिंडों के लिए नगण्य मतलब शून्य होते हैं। बहुत ही ज़्यादा अगर हल्का पदार्थ ले लेंगे तो आपस में जुड़ेगा ही नहीं, समझ रहे हैं। तो वहाँ पे जिस जितना मैं क्या बताऊँ, जिसका द्रव्यमान जितना होता है उतना ही ज़्यादा गुरुत्वाकर्षण बल होता है। तो कह रहा है कि गुरुत्वाकर्षण बल हल्के पिंडों एकदम बहुत ही ज़्यादा हल्का है तो बहुत ही नाम मात्रा में उसका गुरुत्वाकर्षण भी हो लगा। तो यही चीज़ है, गुरुत्वाकर्षण बल हल्के पिंडों के लिए नगण्य होता है, नगण्य मतलब शून्य होता है। फिर नेक्स्ट है गुरुत्वाकर्षण बल एक दीर्घ परास बल होता है। गुरुत्वा जो कर्षण बल एक दीर्घ परास बल, तो जितना देखिए जितना हल्का पिंड रहेगा उतना उसमें कम गुरुत्वाकर्षण बल लगेगा। और गुरुत्वाकर्षण बल यहाँ पे दीर्घ परास भी है। जैसे सूर्य के बारे में बात कर लें, सूर्य के पास कितना गुरुत्वाकर्षण बल होगा, चंद्रमा के पास, तो मतलब जितना बड़ा पिंड रहेगा उतना ही ज़्यादा गुरुत्वाकर्षण बल होगा। तो गुरुत्वाकर्षण बल दीर्घ भी होता है और गुरुत्वाकर्षण बल हल्का भी होता है। इसलिए हल्का होता है क्योंकि पिंड वहाँ पे द्रव्यमान बहुत छोटा होगा, इसलिए वहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल बहुत हल्का लगेगा। और जहाँ द्रव्यमान, जिसका पिंड का द्रव्यमान सबसे ज़्यादा होगा वहाँ गुरुत्वाकर्षण बल सबसे ज़्यादा लगेगा। तो ये कुछ गुण हैं गुरुत्वाकर्षण बल के जो कि आपको नोट करने ही करने हैं, ठीक है। चलिए गुरुत्वाकर्षण बल के जो गुरुत्वाकर्षण की खोज जिन्होंने किया था वो न्यूटन ने किया था, वो तो जानते ही आप लोग पॉइंट याद होना चाहिए। और नोट में एक चीज़ याद कर ली कि एक जो कैपिटल जी का मान होता है, एक गुरुत्वाकर्षण बल होता है, कैपिटल जी बराबर क्या होता है इसका मान six point six seven into ten पे पावर माइनस ग्यारह, ठीक है। और newton into metre square into K G पे माइनस दो इसका मात्रक होता है, ठीक है। तो इसको नोट कर लीजिएगा, पहला पॉइंट है, ठीक है। सार्वत्रिक गुरुत्वाकर्षण नियतांक भी इसे कहते हैं, यह चीज़ आपको नोटिस होनी चाहिए। फार्मूला होता है बराबर G M one into M two by R square, ठीक है। एम वन जो एम टू है यहाँ पे दो द्रव्यमानों के बीच की दूरी होता है, या गुरुत्वाकर्षण बल होता है, ठीक है। गुरुत्व बल होता है जो कि जितना लगता है गुरुत्व इसका मान, मतलब जी का वैल्यू इतना आप रख सकते हैं यहाँ पे, यहाँ पे गुरुत्वाकर्षण बल निकाल सकते हैं, तो फार्मूला होता है, ठीक है। इसको नोट कर लीजिएगा, आगे की सारी चीज़ें बातें करेंगे, लेकिन फिलहाल देख लेते हैं गुरुत्वाकर्षण के बारे में ओवरव्यू कुछ नॉलेज था जो कि आपको जानना बहुत ज़्यादा जरूरी है, ठीक है। तो यहाँ तक क्लियर होगा गुरुत्वाकर्षण बल। अब दूसरे बल के बारे में बात कर लेते हैं। तो यहाँ पे हमने प्रकृति का मूल जो बल पढ़ रहे थे गुरुत्वाकर्षण बल कंप्लीट होता हुआ अच्छे तरीके से आपने नोटिस कर लिया होगा, फिर पर लिख लीजिएगा। दूसरा आपका होता है विद्युत चुंबकीय बल, ठीक है। आइए विद्युत चुंबकीय बल के बारे में पढ़ते हैं। देखिए अब आ गया विद्युत चुंबकीय बल। अब विद्युत चुंबकीय बल क्या होता है इसको जानते हैं। देखिए परिभाषा लिखी है कि विद्युत चुंबकीय बल आवेशित कणों के बीच लगने वाला बल है, ठीक है। आवेशित कण, विद्युत चुंबकीय बल आवेशित कणों के बीच लगने वाला बल है। आवेशित कण मतलब कि वो ऋणात्मक हो सकता है, धनात्मक हो सकता है, ठीक है। ऋणात्मक और धनात्मक कंडीशंस को देखते हुए यह बल कार्य करता है, ठीक है। चलिए आगे पढ़ लेते हैं। सरल प्रकरण में जब आवेश विरामावस्था में होते हैं तो इस बल को कूलाम नियम द्वारा व्यक्त किया जाता है। देखिए जब विरामावस्था में होता है तो उसको, उसके कण को जब आप आवेशित बल होता है उसको बल जैसे ज्ञात करते हैं कि उसमें कितना बल कार्य कर रहा है, ठीक है, विद्युत चुंबकीय बल उसमें कितना कार्य कर रहा है, तो वहाँ पे निकालना बहुत मुश्किल होता है जब सरल प्रकरण में जब हमारा आवेश विरामावस्था में होता है तो, तो उसमें विरामावस्था में जब हमारा आवेश रहता है तो उसे हम किस नियम से लगाते हैं, तो कूलाम नियम, कूलाम नियम द्वारा व्यक्त किया जाता है। कूलाम नियम द्वारा हम क्या वहाँ से विद्युत चुंबकीय बल आसानी से ज्ञात कर सकते हैं। तो ये पॉइंट भी याद होना चाहिए, ठीक है आपको। बाकी तो आप जानते हैं कि विद्युत चुंबकीय बल आवेशित कणों के बीच लगने वाला बल है, और जब यह बल विरामावस्था में रहता है तो ऐसे हम इसको बलों को आसानी से चुंबकीय बल नहीं ज्ञात कर पाते हैं कितना कार्य कर रहा है, तो इसलिए वहाँ पे कूलाम नियम का यूज़ करते हैं, वहाँ पे उनकी सारे डाटा क्लियर हो जाती हैं, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। विद्युत चुंबकीय बल आकर्षक तथा प्रतिकर्षक दोनों के रूप में होता है, तो वही चीज़ है। तो जैसे वहाँ पे गुरुत्वाकर्षण में था कि वो आपस में आपस में जुड़ भी सकता है और आपस में हट भी सकता है, क्योंकि इसलिए हट सकता है जुड़ सकता है क्योंकि आगे ही बोल रखा है कि आवेशित कणों के बीच कार्य करता है। अगर वही प्लस प्लस हो जाएगा तो फिर काम बन जाएगा, मतलब दूर दूर हटा देगा, प्रतिकर्षण कर देगा, और प्लस माइनस आ जाएगा तो आपका आकर्षण कर देगा, खींच लेगा, ठीक है। तो यही सारी चीज़ें हैं, ठीक है, कि विद्युत चुंबकीय बल आकर्षक तथा प्रतिकर्षक दोनों का रूप का होता है। और नोट कुछ यहाँ पे है कि विद्युत चुंबकीय बल समान प्रकृति के आवेशों के मध्य प्रतिकर्षण प्रकृति एवं विपरीत प्र-, प्रकृति के आवेशों के मध्य आकर्षक प्रकृति के गुण दर्शाता है। नोट में मतलब ये चीज़ क्या है कि विद्युत चुंबकीय बल जो होता है वो समान प्रकृति के आवेशों के मध्य प्रतिकर्षण प्रकृति एवं विपरीत प्रकृति के आवेशों के मध्य आकर्षण प्रकृति का गुण प्र-, मतलब गुण दर्शाता है। वही चीज़ मतलब कि अगर माइनस और प्लस तो विपरीत न हो गया, या माइनस हो गया प्लस तो विपरीत हो गया, तो ये क्या हो जाएगा, आकर्षण प्रकृति के गुण दर्शा देगा, मतलब वो आपस में जुड़ जाएगा। और वही समान प्रकृति मतलब कि माइनस माइनस हो जाएगा, प्लस प्लस आ जाएगा, तो ये आपका क्या कर देगा, उसको प्रतिकर्षण कर देगा, दूर हटा देगा। तो नोट में यही चीज़ मैं लिखवाया हूँ आप लोगों को, ठीक है। कोई डाउट है? कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए, आपको आसानी से समझ में आ गया होगा स्टूडेंट, ठीक है। तो विद्युत चुंबकीय बल तो आपको क्लियर हो गया। विद्युत चुंबकीय बल के चलिए आइए गुणधर्म के बारे में जान लेते हैं। देखिए विद्युत चुंबकीय बल के प्रमुख गुण यहाँ पे लिखा है, आ, देख पा रहे हैं कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक फोर्स लिखा है यहाँ पे, इंग्लिश में है। विद्युत चुंबकीय बल के प्रमुख गुण। तो आइए जान लेते हैं कि विद्युत चुंबकीय बल के जो प्रमुख गुण कौन कौन से हैं। जैसे पहला है कि यह बल आकर्षण एवं प्रतिकर्षण दोनों को प्रकृति का हो सकता है। मैं जस्ट अभी डिस्कस किया हूँ तो इसका गुण बन ही जाएगा, ठीक है। गुणधर्म कि यह बल क्या करता है, आकर्षण एवं प्रतिकर्षण दोनों प्रकृति का होता है, ठीक है, क्लियर हो गया। दूसरा इसका गुणधर्म ये कार्य करता है कि यह एक दीर्घपरासी बल है। दीर्घपरासी बल मतलब कि लंबे समय तक कार्य करता रहता है, ठीक है। यह बल जो कार्य करता है तो वो लंबे समय तक रहता है, ठीक है, लंबे समय तक कार्य करता रहता है, ठीक है। तो इसे आप दीर्घपरासी बल भी कह सकते हैं। एक दीर्घपरासी मतलब लंबे समय तक कार्यरत रहता है। तीसरा गुणधर्म इसका यह है कि यह बल आवेशों के मध्य के माध्यमों पर निर्भर करता है। यह बल आवेशों के मध्य के माध्यमों पर क्या करता है, निर्भर करता है, ठीक है। आवेश के जो मध्य, जैसे यहाँ पे कोई एक पिंड दो ले लेता हूँ, या मान लीजिए प्लस है मान माइनस है, तो इनके मध्य जो होगा, इनके मध्य के माध्यमों पे निर्भर करता है कि इनके बीच जितना ज़्यादा बल लगता है, ठीक है। तो इनके मध्य ही सबसे ज़्यादा बल लगते हैं, ठीक है, विद्युत चुंबकीय बल। तो ये चीज़ कह रहा है कि यह बल आवेशों के क्या मध्य के माध्यमों पर निर्भर करता है। और चौथा जो इसका गुणधर्म है, चौथा गुणधर्म ये कह रहा है कि यह एक केंद्रीय बल है, अतः एक संरक्षी बल भी है। तो यह केंद्रीय बल मतलब कि इनका जो बल लगता है वो केंद्र पर लगता है, ठीक है। अगर दो पिंड है तो दो पिंडों के बीच या इसका केंद्र या इसका केंद्र हो गया, तो इनका बल केंद्रों पर ज़्यादा अटैक करता है, ठीक है। यह एक केंद्रीय बल है, मतलब कि केंद्रों पर इनका बल कार्य करता है, और केंद्रों पर बल जिनका कार्य करता है उनको संरक्षी बल भी कहते हैं, वो आप लोग जानते हैं, ठीक है, उसे संरक्षी बल भी कहा जाता है। चलिए पांचवा जो है, यह गुरुत्वाकर्षण बल की तुलना में प्रबल होते हैं। जो गुरुत्वाकर्षण बल हम पढ़े हैं उनकी तुलना में क्या होते हैं, प्रबल होते हैं स्टूडेंट, ठीक है। क्या होते हैं उसे, प्रबल होते हैं। ये बात आपको याद होनी चाहिए। तो ये विद्युत चुंबकीय बल के प्रमुख गुण थे जो कि मैंने अच्छे तरीके से आप लोगों को दर्शा दिया, ठीक है। तब तक मैंने गुरुत्वाकर्षण बल और विद्युत चुंबकीय बल के बारे में हमने डिस्कस कर लिया, ठीक है। कोई दिक्कत, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। और आगे के जो बल थे अब उसके बारे में डिस्कस करने वाले हैं। चलिए तीसरा बल आप पढ़ लेते हैं। तीसरा बल था प्रबल नाभिकीय बल। प्रबल को हम क्या बोलते हैं, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स, ठीक है, स्ट्रॉन्ग न्यूक्लियर फोर्स बोलते हैं। देखिए अब प्रबल नाभिकीय बल क्या होता है, स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स क्या होता है, उसको जान लेते हैं अच्छी तरीके से। नाभिकीय क्षेत्र में नाभिकीय कणों के मध्य लगने वाले बल को प्रबल नाभिकीय बल कहते हैं। नाभिकीय क्षेत्र में नाभिकीय कणों के मध्य लगने वाले बल को क्या कहते हैं हम, नाभिकीय बल कहते हैं स्टूडेंट, ठीक है। नाभिक के बल जो कार्य करते हैं, जैसे एक नाभिक के अंदर जो इलेक्ट्रॉन, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है, तो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच जैसे जानते हैं ये नाभिक है, नाभिक में इलेक्ट्रॉन चारों ओर चक्कर लगाता है, प्रोटॉन न्यूट्रॉन इसके बीच रहते हैं, ठीक है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, तो उनके बीच, उनके नाभिक के बीच जो बल कार्य करता है, ठीक है, दो पिंडों के बीच अगर इससे अटैचमेंट हो रही है, बलों का कार्य हो रहा है, तो उनके बीच जो कार्य होता है उसे ना, आ, उनके बीच जो फोर्स लगता है उसे प्रबल नाभिकीय बल कहते हैं, ठीक है। प्रबल नाभिकीय बल मतलब देखिए, नाभिकीय बल मतलब जो नाभिक के बीच लगे उसे नाभिकीय बल कहते हैं। प्रबल मतलब कि बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग बल लगे उसे नाभिकीय बल कहते हैं। मतलब इन दोनों पिंडों के बीच अगर नाभिकीय बल लगता है तो इसे प्रबल नाभिकीय बल इसे बोला गया है, क्योंकि जब प्रोटॉन और न्यूट्रॉन के बीच दो पिंडों के जो प्रोटॉन न्यूट्रॉन के बीच जब बल लगता है तो बहुत ही ज़्यादा स्ट्रांग बल लगता है, बहुत ही ज़्यादा जकड़े रहते हैं उसको एक दूसरे को, वो इसलिए उसको प्रबल नाभिकीय बल नाम दे दिया गया है, ठीक है। तो नाभिकीय क्षेत्र में नाभिकीय कणों के मध्य लगने वाले बल को क्या कहते हैं, प्रबल नाभिकीय बल कहते हैं। यह बल लघु क्षेत्र का प्रबल आकर्षण बल है। यह बल क्या, लघु क्षेत्र का, मतलब बहुत ही ज़्यादा नज़दीक वो बल लगेगा तो बहुत ही तगड़ा कार्य करेगा, ठीक है। तो यह बल लघु क्षेत्र का प्रबल आकर्षण बल है। बहुत ही छोटा, बहुत ही मध्यम वर्ग का अगर बिंदु रहेंगे तो उसमें बहुत ही ज़्यादा, बहुत ही ज़्यादा तगड़ा बल कार्य करेगा, ठीक है। तो यह बल लघु क्षेत्र का प्रबल आकर्षण बल है। नाभिकीय क्षेत्र के बाहर इसका प्रभाव नगण्य शून्य हो जाता है। कह रहा है कि जो नाभिक क्षेत्र या नाभिक क्षेत्र होता है जिसमें प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है, उसके बाहर अगर इसको रख दिया जाए इस बल का कार्य, इस बल का कार्य करवे नहीं करेगा इसके बाहर, मतलब नगण्य मतलब शून्य माना जाएगा। और जैसे जैसे उसके कक्ष में आएंगे, ठीक है, उसके कक्ष में नज़दीक आएंगे, उतना ही ज़्यादा वो बल बहुत ज़्यादा कार्य करेगा। और जैसे इस कक्ष के बाहर उस बल का अगर आकर्षण करते हैं तो वो बल नगण्य माना जाएगा, तो शून्य वो वहाँ पर वर्क ही नहीं करेगा वो बल, ठीक है। तो क्लियर हो गया होगा कि यह बल लघु क्षेत्र का प्रबल आकर्षक बल है, नाभिकीय क्षेत्र के बाहर इसका प्रभाव नगण्य होता है, मतलब शून्य माना जाता है। और ये क्या करता है कि प्रोटॉन और न्यूट्रॉन को क्या करता है, आपस में बांधे रहता है। तो यही तो उसके बल के कारण ही प्रोटॉन और न्यूट्रॉन एक दूसरे से जुड़े होते हैं और उसके कक्ष में चक्कर लगाते हैं, बाकी इलेक्ट्रॉन तो बाहर ही रहता है, ठीक है। तो आपको ये समझ में आ गया होगा कि प्रबल नाभिकीय बल स्ट्रांग न्यूक्लियर फोर्स किसे कहते हैं, ठीक, क्लियर हो गया यहाँ पे। इसके बाद हम बात कर लेते हैं कि प्रबल नाभिकीय बल के प्रमुख गुण के बारे में बात कर लेते हैं कि प्रबल नाभिकीय बल के कुछ प्रमुख गुण धर्म है, उसको देख लेते हैं। तो पहला जो गुण है इसका कि यह बल नाभिकीय कणों के बीच आकर्षण प्रकृति का होता है। यह बल नाभिकीय कणों के बीच आकर्षण प्रकृति का होता है। जैसा मैं भी बताया हूँ कि इसमें जो प्रोटॉन और न्यूट्रॉन होते हैं, ठीक है, उसको क्या करता है, उसको एक दूसरे से जुड़े रहता है। और जुड़ेगा कब, जब उसको आकर्षण करेगा, ये इसको आकर्षण करेगा, इसको, मतलब एक आपस में दूसरे को ज्वाइंट कर लेगा, ठीक है। तो वही कह रहा है कि यह बल नाभिकीय कणों के बीच आकर्षण प्रकृति का होता है। और दूसरा स्टूडेंट यह है कि यह लघु परास लगभग दस पे पावर माइनस पंद्रह मीटर में कार्यरत आकर्षण बल है। मतलब कि दस पे पावर माइनस पंद्रह मीटर का मतलब समझ रहे हैं, बहुत ही ज़्यादा छोटा है। मैं क्या होता हूँ, बहुत ही ज़्यादा छोटा, बहुत लघु परास, मतलब बहुत ही ज़्यादा एकदम बिंदु से भी ज़्यादा छोटा रहेगा वो सारी चीज़ें। तो वहाँ पे इनका बल बहुत ही ज़्यादा कार्य करता है, ठीक है। दस पे पावर माइनस पंद्रह मीटर कार्यरत आकर्षण बल रहता है, तो इसको नोट कर लीजिएगा। फिर तीसरा गुण इसका है कि यह बल आवेशों की प्रकृति पर निर्भर नहीं करता है। यह बल आवेशों की क्या करता है, प्रकृति पर क्या करता है, निर्भर नहीं करता है। इसमें यह नहीं रहेगा कि प्लस और माइनस रहेगा तो ये आपस में खींचेगा, चाहे प्लस प्लस आ जाएगा तो आपस उससे दूर हटा देगा, इसका कोई मतलब नहीं होता है, ठीक है। यह बिना प्रकृति पर निर्भर करता है, प्रकृति कोई भी हो, चाहे वो ऋणात्मक हो चाहे धनात्मक हो, कार्यरत उतना ही तिकड़ा करेगा, ठीक है। बस इसमें क्या होना चाहिए, एक मध्यम वर्ग होना चाहिए, मतलब कि मतलब लघु परास होना चाहिए, मतलब बहुत ही ज़्यादा छोटा होना चाहिए, उतना ही तगड़ा काम करेगा यह बल, ठीक है। उतना ज़्यादा बड़ा रहेगा उतना ज़्यादा इसका कैपेसिटी कम होता जाएगा। तो ये सारी चीज़ें हैं। चौथा इसका है कि यह बल प्रकृति में पाए जाने वाला प्रबलतम बल है, ठीक है। यह बल अब तक जो प्रकृति में जितना भी बल कार्य करता है उससे सबसे ज़्यादा स्ट्रांग बल यही होता है, लेकिन शॉर्ट फॉर्म के लिए, मतलब कि छोटी दूरी के लिए यह कार्यरत है, ठीक है। यह एक केंद्रीय बल नहीं है, ठीक है। इसका मतलब कि यह केंद्रीय बल में तो इसका बल केंद्र पर नहीं लगता है, ठीक है। यह पूरा का पूरा जाएगा, आपस में जुड़ जाएगा, ठीक है। यह नहीं कि इसका बल अगर मध्य में रहेगा तभी मध्य मध्य में करेंगे तभी ज्वाइंट होगा, यह पूरा जो पूरा पिंड को ये आपस में पूरा सटा लेगा, ठीक है। उसका बल कहीं कार्य नहीं कि यहाँ बहुत ज़्यादा कार्य करेगा, पूरा जगह ही कार्य करेगा, ज्वाइंट कर लेगा, ठीक है इसको। तो ये चीज़ें हैं प्रबल बल के। अब यहाँ पे कुछ प्रमुख गुण थे जो मैं आप लोगों के सामने यहाँ पे डिस्कस कर दिया है। अब ती, तीन बल मैंने बता दिया, प्रबल नाभिकीय बल, अब बस लास्ट और बताया दुर्बल नाभिकीय बल जो कि वीक न्यूक्लियर फोर्स होता है, उसको भी हम जान लेते हैं। इसके बाद आज की ये टॉपिक आपका क्या हो जाएगा, खत्म हो जाएगा। चलिए देखिए यहाँ पे चौथा बल आ गया दुर्बल नाभिकीय बल, यहाँ पे आप लिख सकते हैं वीक, ठीक है, वीक न्यूक्लियर फोर्स लिख सकते हैं इंग्लिश में, ठीक है, क्लियर हो गया दुर्बल नाभिकीय बल। अब जैसे उसी का जस्ट उल्टा हो जाएगा, वहाँ पे वीक मोड जो बहुत ज़्यादा बल लगता था तो इसमें बहुत ज़्यादा कम लगने वाला है। तो चलिए जान लेते हैं। कह रहा है कि इन बलों की उत्पत्ति की खोज रेडियो धार्मिकता में बीटा रूप की घटना के दौरान हुई। जो इस बल की उत्पत्ति हुई, उस बल की खोज हुआ वो कहाँ पे, तो रेडियो धार्मिकता की जब खोज हुई तो वहाँ पे जो अल्फा बीटा गामा होता है, तो बीटा रूप की जो घटना के दौरान इनकी खोज हुई। यह बल अल्प जीवन काल वाले कणों के बीच अन्योन्य प्रक्रियाओं के फलस्वरूप उत्पन्न बल है। यह बल अल्प जीवन काल के कणों के बीच अन्योन्य प्रतिक्रियाओं के बल क्या है, जो अन्य जो अन्योन्य प्रतिक्रियाओं के फलस्वरूप यह उत्पन्न बल होता है। ठीक है, अभी मैं डिस्कस करता हूँ आगे आपको क्लियर हो जाएगा सारी चीज़ें। परिभाषा है, पहले इसको आप लिख लीजिएगा। ठीक है, दुर्बल नाभिकीय बल में अब जब इसके गुणधर्म पढ़ेंगे तो सारे डाटा आपको क्लियर होते जाएंगे। तो दुर्बल नाभिकीय बलों के गुण देख लीजिए यहाँ पे क्या क्या है कि यह बल आकर आकर्षणात्मक तथा प्रतिकर्षणात्मक बल होते हैं। मतलब कि यह आकर्षण और प्रतिकर्षण दोनों होता है। जैसे उसमें होता था कि ये आपस में दूसरे को क्या कर सकते हैं, आकर्षण भी कर सकते हैं, और एक कंडीशन ऐसा आएगा कि एक दूसरे को क्या कर सकते हैं, दूर भी हटा सकते हैं। ठीक है, तो वो अब धनात्मक और ऋणात्मक कंडीशंस पे वो निर्भर करता है। जैसे उसका पिंड जैसे रहेगा वैसा वो कार्य करेगा, जिस पोजीशन पर आप उसको रखेंगे उस पोजीशन पर वो कार्य करेगा। ठीक है, और दूसरा ये चीज़ है कि यह बल कूलाम के नियम का पालन करता है। यह जो बल दुर्बल नाभिकीय बल होता है किस बल का, किस नियम का पालन करता है, तो कूलाम के नियम के पालन करता है, उस नियम उस नियम पे बेस पे यह कार्य करता है दुर्बल नाभिकीय बल। ठीक है, बस ये चीज़ कंडीशन रहता है कि वहाँ बल बहुत ज़्यादा कम लगते हैं। ठीक है, तीसरा यह है कि यह दूरी संबंधी व्युत्क्रम वर्ग के नियम का पालन करता है। यह दूरी संबंधित व्युत्क्रम वर्ग के जो नियम है उस पर भी यह जो बल है वह पालन करता है, मतलब उस नियम पे भी कार्यरत करता है। ठीक है, और चौथा यह इसका गुण जो है यह है कि यह अधिक देर तक प्रभावी नहीं होता है। जाहिर सी बात है कि तब यह वीक न्यूक्लियर फोर्स है तो अधिक देर तक कार्य तो करेगा ही नहीं। ठीक है, मतलब बहुत जो ज़्यादा नहीं कार्य करता है, मतलब बहुत ही कम समय तक इसके जो बल है वो लगे रहते हैं स्टूडेंट। ठीक है, तो ये कह रहा है कि अधिक देर तक प्रभावित प्रभावी नहीं होते, मतलब कि उसमें जो स्ट्रांग हम लोग न्यूक्लियर फोर्स पढ़ रहे थे उसके अपेक्षा जो वीक न्यूक्लियर फोर्स है बहुत ही ज़्यादा कम होता है। ठीक है, फिर पांचवा कि यह केंद्रीय बल नहीं होता, मतलब वही चीज़ यह केंद्र भी बल नहीं लगता है। ठीक है, इसका मर्जी कहीं भी इसका भी बल लग सकता है। ठीक है, पूरा का पूरा इसमें बल लगता है, ये नहीं है कि बस केंद्र पर ही इसका बल लगने वाला है। ठीक है, और यह संरक्षी बल होते हैं। क्या होते हैं, यह संरक्षी बल होते हैं स्टूडेंट। ठीक है, तो ये चीज़ क्लियर हो गया होगा आप लोगों को दुर्बल नाभिकीय बल के बारे में, या पा, पांच मैंने नाभिकीय बलों के गुणधर्म यहाँ पे लिखा हुआ अच्छे तरीके से आपको क्लियर हो गया होगा कि जो दुर्बल नाभिकीय बल कहाँ कार्यरत होते हैं, वो किस पे कार्य करते हैं, किस नियम पे। तो यहाँ पे कूलाम के नियम पे भी कार्य करता है और व्युत्क्रम वर्ग के नियम पे भी जो दूरी संबंधी व्युत्क्रम वर्ग नियम होता है उस पर कार्य करता है। और यह अधिक देर तक प्रभावित नहीं रहता है और केंद्र पर इसका बल, ये जरूर नहीं कि केंद्र पर ही बल लगे, कहीं भी लग सकता है। और यह क्या है, संरक्षी बल है। ठीक है, और इसके जो इसकी खोज हुआ वो जब बीटा घटना के दौरान इसकी रेडियोधर्मिता बीटा की रूप का जो घटना हो रहा था उस समय इसकी खोज की गई थी। ठीक है, तो यह चीज़ है। और हम लोग ये पढ़ रहे थे क्या, मैं आप लोगों को पहले फ्रंट दिखा देता हूँ पहले पेज का।
तो देखिए यहाँ पे हम लोग प्रकृति के मूल बल पढ़ रहे थे। प्रकृति के मूल बल वर्तमान में चार प्रकार के होते हैं। गुरुत्वाकर्षण बल मैंने अच्छे तरीके से बता दिया, विद्युत चुंबकीय बल, फिर प्रबल आप लोगों को बता दिया, दुर्बल नाभिकीय बल बता दिया। तो आज के जो टॉपिक प्रकृति का मूल बल है, आज का टॉपिक यहाँ अच्छे तरीके से क्लियर होता हुआ है और इसे आप लोग फेयर कॉपी पे नोट बना लीजिएगा, ठीक है। इसके बाद नेक्स्ट क्लास में मिलेंगे, पार्ट तीसरा है, पार्ट वन और पार्ट टू देखना ना भूलिएगा। डिस्क्रिप्शन में लिंक मिलेगा या तो चैनल के प्ले पे चले जाएंगे, वहाँ से देख सकते हैं। तो ये सारी चीज़ें हैं, अच्छे तरीके से आप लोग को नोट्स वगैरह पढ़ाते चलना है और एक एक पॉइंट में डिस्कस कर रहा हूँ। जैसे आज प्रकृति के मूल बल आज मैंने अच्छे तरीके से डिस्कस कर दिया, कल इसके आगे के टॉपिक में डिस्कस करने वाला हूँ। तो पूरा अच्छे तरीके से कोर्सेज कंप्लीट करेंगे। और बताइए वीडियो अच्छी लगी तो प्लीज़ लाइक कर दीजिए और चैनल पर नए हैं तो प्लीज़ चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। तब तक के लिए दोस्तों धन्यवाद, मिलेंगे पार्ट फोर में आप लोगों को अगले टॉपिक के साथ।